परल फार्मिंग मतलब मोती की खेती वही मोती जिसे रत्न के रूप में हम सद्यों से धारन करते आ रहे हैं आबूशनों में मोतीों का इस्तमाल बड़े पैमाने पर होता है गया के मानपुर प्रखंड के बरेव गाउं के रहने वाले किसान अजय महता ने मोती की खेती शुरू की है दरसल अजय महता पहले मुख्या थे लोकडाउन में आर्थिक संकट के दौरान सोशल मीडिया पर मोती की खेती की जानकारी का एक वीडियो देखा जिसमें बताया गया था कि किसान इसकी खेती का लाखो रुपए कमा सकते है इसके बाद बिना समय गवाए उन्होंने इसकी जानकारी लेकर मोती की खेती शुरू कर दी मैं यूटूब पर कुछ नया सिखने के लिए हमेशा कुछ नो कुछ सर्च करते रहता हूँ तो लगवग एक साल पहले यूटूब पर हम देखे थे कि मोती का खेती मतलब गाउन देहात में भी किया जा सकता है तो इसके लिए उडिशा में इसका एक ट्रेनिंग सेंटर है तो उसके बारे में मैं सूच ही रहा था कि एक दिन यूटूब पर हमको जारखंड में जामताळा में भी इसका खेती करवाया जा रहा है वो जानतावा में जो आत्मा है किर्शी विवाग का जो कारजाले होता है तो आत्मा के थुरू वहां मोती का खेती और ट्रेनिंग करवाया जा रहा था तो यूटूब पर ही हम सर्च करकर करके और मुवाइल नम्मर पर आपकी एक मनिश कुमार सिंहा जो भीहार कही है है फत्ना में रहता है वह से जुड़े हुए है मैंने उन से संपर किया तो बताए कि आपके घाव में भी तलाओ मैंने उनको जनकारी दिया कि मेरे पास तलाओ भी है मचली का पालन हम अल्ड़ेटी पहले से कर रहे हैं तो क्या उसमें भी मोती का खेती किया जा सकता है। उन्होंने बोला कि वो तो आपके लिए प्लस पोइंट है कि आपको एक्स्ट राक्षण कर और मोती का खेती आप कर सकते हैं! मैंने उनसे संपर किया, वो हमारे पास आये, भिजिट किये। फिर जो प्रियोशस था वो हमने ये किया, उसके बाद उन्होंने सीप लाकर करकर दिया, अब दो महिना होने जा रहा है, उसके बाद इसको आउपरेशन किया जागा एक सब्सक्रा के अंदर में, जिसमें हम लोग जो अभी मोती का खेती करें वो मोडिलर मोती है. इस मॉडियूलर मोती की मांग भारत के साथ-साथ विदेशों में भी बहुत जादा है उन्होंने युवाओं को संदेश देते हुए कहा कि नौकरी करने से अच्छा मुनाफ़ा मोती की खेती मचली पालन और बकरी पालन में किया जा सकता है मतलब इसका सीप का कबच जो होता है उसी को मरने के बाद डेड़ जो कबच होता है उसको पीस करकर को कुछ केमिकल्स बगरा मिला करकर करकर मनाया जाता है और उसी को प्रेशन के दुबारा एक साचा डाल दिया जाता है जिसमें परत दर परत जब किसी के आख में अगर मान ल जाता है तो तकलीप मस्तूस होता है और एक एंजाइम छोड़ते रहता है वह वही जम करके मोती का सक्ड़ लेता है उसको मोडलर मोती हम लोग बोलते हैं और इसका भारत में दिभीन धार्मी का स्थलों पर अच्छा डिमांड है और विदेशों में तो और ज्यादा जिसमें मेरे को 50% भी लगाया गया है मेरे तरफ से 50% आत्मा जमतारा जो है उसके तरफ से लोन के रूप में दिया गया है यह 14 महिना में तयार हो जाएगा वैजिला क्रिशी पदादिकारी सुदामा महतो ने कहा कि किसानों को प्रशिक्षन के लिए भेजा जाएगा जहाँ वे मोती की खेती देखेंगे प्रशिक्षन के लिए प्रशिक्षन के लिए बेजेंगे अगर वह सफल रहे तो फिर किसान को देखेंगे wrapper मैं इसमें अभी सब शीडी की बात नहीं है मोती की खेती पर कोयी सब शीडी की बात नहीं है। अभी मुख चीज है कि किसान को तयार है तो उनको हम लोग सीफा भाम स्यीफा वह भेजना के दलंग है तो फिर आगे उसके प्लेटिया बढ़ा है प्लेटिया बढ़ा है